हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टू मैच चैनल आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कच्छे अंडे और हरे मतर की बहुत ही यूनिक और मज़ेदार सी रेसिपी तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं तो इसे बनाने के लिए मैंने या पर चार अंडे लिये हैं और दो यहाँ पर मिर्चीर जदा भी डाल सकते हैं साथ में डाल देंगे हम एक टेबरस्पून पानी और इसका हमें फाइन पेश्ट बनाना है तो यहाँ पर मैंने फाइन पेश्ट बना लिया है और यह दिखिये बिलकुल स्मूध है तो अब हम एक बॉल लेंगे और इसमें कजमा में अछे से stats mode, यूहां पर भुख़ए में लिए गर्म कर लेना है। करना देना गते लगे ऐंदने चलड़ Aaëlle मिल स्सकान ईञानाय को छूशाइड घार बेटर में अच्छे से और लिए तो उपर का जो गीला वाला पाट है वो खोड़ी आगे बढ़ जाएगा और जब आप इसे इस तरह से रोल करेंगे तो अंदर इसे ये खोड़ी सीख जाएगा तो अभी हमें इसे पीसे में कट कर लेना है आप चाहे तो छोटे बड़े पीसे कर सकते हैं तो बैने यहाँ पर इसे इस तरह से कट कर लिया है और एक मिनट के लिए हमें इसे और सेक लेना है दोनों साइट से ताकि अच्छे से फ्राइ हो जाए आप चाहे तो इसे ऐसे भी केचप के साथ यह ऐसे भी बहुत टेस्टी लगता है खाने में पर हम इसकी ग्रेवी बनाएंगे तो सबसे पहले हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और अब हमने जिस मिक्सर में मटर का पेश्ट बना है तो उसी में हम दो टमाटर डालेंग और इसका भी पेश्ट बना अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में तो यहां पर सेम पैन में हम डाल देंगे दो टेबल स्पून ओयल इसे अच्छे से कर्म कर लेना है और उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक तेज पता आधा चोटा चमच साभू चीरा आधा चोटा चमच सौफ सौफ डालने से बह इसा इसके पैस को काट के डाला है तो पैस का कलर यहां पर चेज जो किया है और अब हम इसमें ठाल देंगे वन टी स्पून अध्रा कलेशुन का पेष्ट तो इसे आच्छे से हम एक से दो मिनिट के लिए फ्राय कर लेना है अध्राक लेसन का पेश्ट डालने से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है साथ में हम इसमें डाल देंगे 1.5 टीस्पून हल्दी पॉडर, 1.5 टीस्पून जीरा पॉडर, 1.5 कश्मीरी लाल मिर्च पॉडर और 1.5 टीस्पून धनिया पॉडर तो इन सारे मसालों को हमी कुछ सेखेंड के लिए भून लेना है क्योंकि ये ट्राइ मसाले हैं तो जदे तक इसे फ्राइ नहीं करना है उसके बाद हम वी टमाटर का पेष्ट इसमें डाल देंगे और इसे हमें ओईल रिलीज होने तक फ्राइ करना है तो ये देखिये मसालों में से oil release होने लगा है तो अब हम इसमें पानी डालेंगे तो उसी mixing jar का पानी हम इसमें डालना है ताकि mixi में लगा हुआ जो बेस्ट है वो बेस्ट ना हो तो अब हम इसमें डाल देंगे सौधन दूसार नमक और इसे हमें अच्छे से boil करना है तो यह डखकन लगा देंगे और इसमें अच्छे से उबालाने देंगे तो यह देखिए इसमें उबाला गिया है तो अब हम इसका डखकन अटा देंगे और इसमें डाल देंगे half teaspoon गरम मसाला गरम मसाला डलने से बहुत अच्छा स्वाद आता है और गरम मसाला को एंट में ही एट करना है तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें के पिसेस डाल देंगे तो यहां पर आपको फिलेम को लो रखना है और इससे डालने के बाद बहुत जाते देर तक इसे कुक नहीं करना है नहीं तो ये कल जाएगा तो इसे हलके हाथों से हमें इस तरह से मिक्स करना है बहुत जादा इसे दवाना नहीं है नहीं तो ये तूटने लगेगा तो इसे मैंने अच्छे से mix कर दिया है और आप हम इसके उपर डालेंगे fresh सारी धन्या की पत्ती और उसके बाद हम इसे डग कर आधे मिनिट के लिए cook करना है बहुत जादा तेर तक इसे cook नहीं करना है अगर आप इसे बहुत जादा तेर तक cook करेंगी तो ये over cook होने के बाद तूटने लगेगा तो अब ये हमारी सबजी बनके बिल्कुल ready हो गई है तो अब हम इसे serve कर लेते हैं तो आप इस सबजी को रोटी, चावल, पूरी, पराटे किसी भी चीज के साथ serve कर सकते हैं ये सबी के साथ बहुत ही अच्छा लगता है और ये बहुत ही new recipe है तो आपको एक बर इसे जरूर try करना चाहिए इसका taste आपको जरूर पसंद आएगा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेर करें और मुझे ये कमेंट करके जरूर बताए कि आपको ये recipe कैसी लगी ताइक्स पूर वाचिंग